हाय एवरीवन, आज के video lecture में हम आगे प्रोसीड करेंगे। लास्ट टाइम हमने पढ़ा था डारबॉक्स theorem, ठीक है। आज हम पढ़ेंगे condition of integrability. तो हम बात कर रहे हैं एक बाउंडेड फंक्शन की जो कि रियल वैल्यूड है, क्लोज इंटरवल के ऊपर वो डिफाइन किया गया है, तो उसकी इंटीग्रेबिलिटी चेक करेंगे हम, ठीक है ना, यानी कि वो रीमान इंटीग्रेबल है या नहीं है। अब हम एक ही चीज़ बोल रहे हैं, रीमान इंटीग्रेबल या फिर इंटीग्रेबल। तो उसकी नेसेसरी और सफिशिएंट कंडीशन क्या होगी वो आज हम तीन theorem के अंडर पढ़ेंगे, ठीक है। So there are three theorems which will tell you कि कोई बाउंडेड uh, फंक्शन वो इंटीग्रेबल है या नहीं है, उसकी नेसेसरी और सफिशिएंट कंडीशन देगा, ठीक है। तो ये पहला वाला जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, ज़्यादातर ये यूज़ होगा। क्या है? The necessary and sufficient condition for a bounded function f to be integrable on close interval a b is that for each epsilon greater than zero there exist partition P of close interval AB such that UFP minus LFP is less than epsilon. क्या कह रहा है ये कि नेसेसरी और सफिशिएंट कंडीशन है किसी बाउंडेड फंक्शन के लिए इंटीग्रेबल होने के लिए, क्या है कि हर एक एप्सिलॉन ग्रेटर देन ज़ीरो के लिए कोई ना कोई एक पार्टीशन P ऐसा ज़रूर एग्जिस्ट करेगा जिसके लिए उस पार्टीशन P के लिए जो भी करस्पॉन्डिंग अपर सम और लोअर सम का जो डिफरेंस होगा वो उस एप्सिलॉन से छोटा होगा, ठीक है। तो इस theorem में दो चीज़ें हैं, एक एप्सिलॉन है और एक पार्टीशन है, ठीक है। तो पहली theorem में ये दो मेन पॉइंट है, एप्सिलॉन और पार्टीशन। चलिए इस theorem को प्रूव करते हैं। तो पहले हम फॉरवर्ड लेके चलेंगे, यानी क्या कि कंडीशन is necessary वाला पार्ट, ठीक है। तो इसमें हम क्या कंसिडर करेंगे कि मान लीजिए कि हमारा जो फंक्शन है वो इंटीग्रेबल है, so let f is integrable, यानी कि रीमान इंटीग्रेबल, ठीक है। किस में इंटीग्रेबल है? On close interval A B. तो इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब ये होता है कि लोअर इंटीग्रल और अपर इंटीग्रल क्या होंगे, बराबर होंगे, ठीक है। So lower integral and upper integral are equal and is equal to a से लेकर बी एफ डी एक्स, यानी कि इंटीग्रल, ठीक है। इन दोनों का जो भी वैल्यू कॉमन वैल्यू आता है उसी को हम क्या कहते हैं कि उस फंक्शन का वो क्या है, इंटीग्रल है, ठीक है। ओके, तो ये चीज़ गिवन है और हमने ये शो करना है कि हर एप्सिलॉन ग्रेटर देन ज़ीरो के लिए एक पार्टीशन ऐसा ज़रूर एग्जिस्ट करेगा सच that in दोनों का डिफरेंस एप्सिलॉन से छोटा होगा, ठीक है। तो मान लेते हैं कोई भी एक epsilon greater than arbitrary greater than zero arbitrary हम एक कंसिडर कर लेते हैं, ठीक है। तो हमने ये शो करना है, ये वाली कंडीशन शो करनी है। अब ये कैसे करेंगे, देखिए पहली बात कि जो हमारा लोअर इंटीग्रल और अपर इंटीग्रल है ये एक्चुअली होते क्या हैं, जो लोअर इंटीग्रल होता है वो लोअर सम का सुप्रीमम होता है, जो अपर इंटीग्रल होता है वो अपर सम का इन्फिमम होता है, ठीक है। तो इसी चीज़ को हम लिखेंगे कि हमारे जो लोअर एंड अपर इंटीग्रल है उनकी डेफिनेशन हम फिर से लगाएंगे, जो कि हमने डारबॉक्स थ्योरम में भी लगाई थी कि जो लोअर और अपर इंटीग्रल हैं वो एक्चुअली क्या होते हैं, सुप्रीमम एंड इन्फिमम। लोअर क्या होता है, सुप्रीमम यानी कि least upper bound, and upper sum यानी कि ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड किसके होते हैं, of lower sum, lower sum and upper sum respectively add कर लेना आप, ठीक है। तो इसका क्या मतलब है कि देखो जो लोअर इंटीग्रल है वो लोअर सम का सुप्रीमम है, तो बाय डेफिनेशन क्या होता है कि एक पार्टीशन P या फिर एक ऐसा लोअर सम ज़रूर एग्जिस्ट करेगा सच दैट कि आपका जो एल एफ पी वन है, मान लीजिए there exist partition P one such that L F P one is greater than lower integral f d x minus epsilon, ठीक है। इसका क्या मतलब होता है, मैं फिर से बताती हूँ कि ये जो लोअर इंटीग्रल है ये लीस्ट अपर बाउंड है। तो पहली बात क्या है कि ये अपर बाउंड होता है और अपर बाउंड में सबसे छोटा होता है। तो ये डेफिनेशन ये कह रही है कि अगर हम ये लीस्ट अपर बाउंड तब होगा अगर मैं इसमें से अगर छोटा सा सब्ट्रैक्ट कर लेती हूँ तो ये अपर बाउंड नहीं रहेगा, यानी कि इससे छोटा कोई अपर बाउंड नहीं हो सकता, ठीक है। तो उस केस में हम कहते हैं कि ये जो है इसकी डेफिनेशन है ये लीस्ट अपर बाउंड होने की, कि एक ऐसा लोअर सम ज़रूर एग्जिस्ट करेगा L F P one such that ये कंडीशन, ठीक है। ओके, तो मैं सुविधा के लिए यहाँ पे क्या करूँगी, इसको एप्सिलॉन बाय टू लिखूंगी क्योंकि मैंने आगे जो है इसको ऐड भी करना है, ठीक है। अब देखो, क्योंकि आप नंबर वन से कह सकते हो कि आप जो है इस लोअर इंटीग्रल को सिर्फ इंटीग्रल के बराबर लिख सकते हो, तो आप इसकी जगह लिख सकते हो ए से लेकर B f d x minus epsilon by two, ठीक है। उसी तरह से जो अपर इंटीग्रल है क्या वो ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड है अपर सम का, ठीक है। तो एक अपर सम ऐसा ज़रूर एग्जिस्ट करेगा, यानी कि एक पार्टीशन पी टू के लिए एक ऐसा अपर सम, एक ऐसा अपर सम ज़रूर एग्जिस्ट करेगा सच दैट कि यू एफ पी टू क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा किससे, ए से लेकर, मतलब ये जो अपर इंटीग्रल है प्लस एप्सिलॉन बाय टू, ठीक है। वही बात फिर से एक बार बता देती हूँ कि जो हमारा अपर इंटीग्रल है वो ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड होता है, यानी कि पहली बात वो लोअर बाउंड होता है और लोअर बाउंड में सबसे बड़ा होता है, ठीक है। तो डेफिनेशन ये कहती है कि अगर इसमें मैं थोड़ा कुछ ऐड कर लूँ तो अब ये लोअर बाउंड नहीं बचेगा, यानी कि एक ऐसा अपर सम एग्जिस्ट करेगा कि जो इससे कम मिल जाएगा आपको, ठीक है। ओके, फिर से वही क्या करेंगे, इस अपर इंटीग्रल की जगह ये इंटीग्रल लिख देंगे, क्योंकि हमारा जो फंक्शन है वो इंटीग्रेबल कहा गया है, ठीक है। अब देखो, अब यहाँ पे हो गया है P1 और यहाँ पे हो गया है P2। अब हम क्या करेंगे, P1 और P2 का यूनियन लेंगे, यानी कि उससे हम बनाएंगे रिफाइनमेंट, ठीक है। तो P मैं लेती हूँ P1 union P2, तो अब ये जो P है ये क्या हो गया, P1 और P2 का कॉमन रिफाइनमेंट हो गया है, ठीक है। ओके, अब देखो आपको एक बात मालूम है कि जो P है ये P1 का भी रिफाइनमेंट है और ये जो P है ये P2 का भी रिफाइनमेंट है, ठीक है। तो आपको ये चीज़ मालूम है कि जो रिफाइनमेंट का अपर सम होता है वो छोटा होता है, ठीक है ना। So U F P is less than U F P two. मैंने यहाँ पे पी वन क्यों नहीं लिया, क्योंकि हमें किसकी यूज़, किसका यूज़ करना है, पी टू का यूज़ करना है। मैं यहाँ पे पी वन भी ले सकती थी, ठीक है, लेकिन theorem के अकॉर्डिंग यहाँ पे पी टू की ज़रूरत है, इसलिए मैंने पी टू ले लिया। और आपको मालूम है ये किससे छोटा है, this is less than, यहाँ से देखिए ए से लेकर B F D X plus epsilon by two, ठीक है। अच्छा, अब हमारा एम क्या है कि U F P minus L F P को लेस देन एप्सिलॉन दिखाना है। तो अब ये कैसे किया जाए, आ, यहाँ पे जो है इसका हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, ए से लिखकर बी एफ डी एक्स इसका यूज़ करेंगे हम। देखो यहाँ पे देखिए इसको ध्यान से, इस टू को देखिए, अगर मैं ए से लिखकर एफ डी एक्स लेती हूँ, ए से लेकर बी एफ डी एक्स और इस एप्सिलॉन बाई टू को इधर ले आती हूँ एल एफ पी वन की तरफ, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, this is this is greater than, इसको मैं इस साइड ले आती हूँ तो ये क्या हो गया एल एफ पी वन और यहाँ आने के बाद क्या हो गया plus epsilon by two. So L F P one plus epsilon by two is greater than A से लेकर बी एफ डी एक्स, ठीक है। चलिए, तो इसका मतलब ये हुआ कि ए से लेकर B F D X is less than L F P one plus epsilon by two. तो this is less than, मतलब this is further less than, इसकी जगह क्या लिख सकती हूँ मैं, this is less than L F P one plus epsilon by two और ये वाला एप्सिलॉन बाई टू यहाँ पे वापस से लिख दो, तो ये किसके बराबर हो गया, L F P one plus epsilon, ठीक है। अब एक और बात कि यहाँ पे तो P है और यहाँ पे पी वन हो गया, ठीक है ना, हमने पूरे को किसके लिए करना है, P के लिए करना है। तो आपको ये मालूम, ये चीज़ भी मालूम है कि जो आ, जो क्या कहते हैं रिफाइनमेंट का लोअर सम होता है वो क्या होता है, बड़ा होता है, ठीक है ना। यहाँ पे जो P है वो रिफाइनमेंट है तो इसका लोअर सम बड़ा है, यानी कि this thing is less than L F P. तो इसकी जगह मैं क्या कर सकती हूँ, this is less than L F P कर सकती हूँ अब मैं, क्योंकि ये चीज़ क्या है, एल एफ पी से छोटी है, ठीक है। अब प्लस एप्सिलॉन को वैसे ही रखिए, तो देखो यहाँ से और यहाँ से आप क्या निकाल सकते हो, यहाँ से लिख सकते हो आप U F P minus L F P is less than epsilon, ठीक है। तो theorem क्या कहती थी कि अगर आपका फंक्शन इंटीग्रेबल है तो आप एक ऐसा पार्टीशन पी ढूंढ सकते हो जिसके लिए कंडीशन हो गई, और वो पार्टीशन पी कौन सा ढूंढा हमने एक्चुअली, वो पी वन और पी टू का यूनियन ढूंढा है, ठीक है। अब हम इसकी करेंगे रिवर्स कंडीशन। चलिए अब रिवर्स कंडीशन लेके चलते हैं, यानी कि कंडीशन इज सफिशिएंट। तो हम ये लेके चलेंगे कि मान लीजिए कोई एप्सिलॉन ग्रेटर देन ज़ीरो गिवन है किसी पार्टीशन पी के लिए, जो कि ए बी का पार्टीशन है, उसके लिए कंडीशन होल्ड होती है, ठीक है। और हमने ये शो करना है कि इस केस में जो फंक्शन होगा वो इंटीग्रेबल होगा। इंटीग्रेबल होगा यानी क्या, रीमान इंटीग्रेबल होगा, ठीक है। ओके, तो हम इसको शुरू करेंगे। देखो आपको ये चीज़ तो मालूम है कि जो लोअर इंटीग्रल होता है, लोअर इंटीग्रल होता है वो जो है अपर इंटीग्रल से छोटा होता है या फिर उसके बराबर होता है हमेशा, ठीक है। ये मैंने प्रूफ नहीं किया है लेकिन इसका प्रूफ बड़ा आसान है। जिस तरह से लोअर सम और upper sum, lower sum is less than equal to upper sum, ठीक है, आप वहाँ पे कुछ कंडीशन लगा के आप आसानी से प्रूव कर सकते हो कि उसी तरह से लोअर इंटीग्रल भी जो है वो अपर इंटीग्रल से लेस देन और इक्वल टू होता है, ठीक है। अब जो लोअर इंटीग्रल होता है वो लोअर सम का सुप्रीमम होता है, यानी कि this is upper bound of, this is supremum of lower sum, so this is always greater than और इक्वल टू लोअर सम, ठीक है, of lower sum with respect to partition P. उसी तरह से जो अपर इंटीग्रल होता है वो इन्फीमम होता है, यानी कि ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड होता है, यानी कि ये लोअर बाउंड होता है, so this is less than equal to U F P, ठीक है। ओके, यहाँ तक मुझे नहीं लगता कोई आ, दिक्कत होगी, सारी पुरानी प्रॉपर्टीज़ यूज़ की हैं। अब जो है हम एक काम करते हैं कि इन दोनों को लिखते हैं एक साथ। सो ये है upper integral F D x और इसको लेती हूँ मैं इस साइड, तो ये हो जाएगा minus lower integral B F D x, ठीक है। और इस चीज़ को ले आती हूँ मैं यहाँ पर, so this is less than equal to U F P minus L F P. तो मैंने कुछ नहीं किया, बस रीअरेंजमेंट किया, ठीक है। अब देखो इक्वेशन नंबर वन या फिर कंडीशन नंबर वन से आप क्या कह सकते हैं कि ये चीज़ क्या है, this is less than epsilon, ठीक है। तो यहाँ से आप ये कह सकते हो कि जो अपर इंटीग्रल है और जो लोअर इंटीग्रल है इसका जो डिफरेंस है this is less than epsilon. और एप्सिलॉन क्या है, कोई बहुत छोटा सा आर्बिटरी ग्रेटर देन ज़ीरो कोई पॉजिटिव नंबर है, since epsilon is greater than zero कैसा है, आर्बिटरी है, आर्बिटरी, तो हम क्या कर सकते हैं, इसको जो है बहुत छोटा नंबर है तो ज़ीरो ले सकते हैं, ठीक है। सो देयरफॉर ए से लेकर b f d x minus a से लेकर बी एफ डी एक्स को लिखो ज़ीरो, तो यहाँ से क्या हो जाएगा आपका, ये है आपका अपर इंटीग्रल किसके बराबर हो जाएगा, लोअर इंटीग्रल के, ठीक है। और यही चीज़ आपने क्या करनी थी, दिखानी थी, ठीक है। और अपर इंटीग्रल लोअर इंटीग्रल बराबर आ गए, देयरफॉर एफ इज इंटीग्रेबल यानी कि रीमान इंटीग्रेबल व्हाटएवर, ठीक है। चलिए सेकेंड theorem देखते हैं condition of integrability की। ये भी पहले जैसी ही है लेकिन थोड़ी सी, थोड़ा सा डिफरेंस है। देखिए क्या है, A bounded function f is integrable on closed interval ab if and only if for each epsilon greater than 0 there corresponds delta greater than 0। तो इसमें कौन आ गया अब, डेल्टा आ गया, वहाँ पे डेल्टा नहीं था। Such that for every partition P of closed interval AB with norm less than delta UFP minus LFP is less than epsilon। देखो जो कंडीशन है वो तो सेम ही है, लेकिन फ़र्क क्या है कि वहाँ पे ये कह रहे थे कि हर एक एप्सिलॉन ग्रेटर देन ज़ीरो के लिए एक पार्टीशन P ऐसा ज़रूर एग्जिस्ट करेगा जिसके लिए ये कंडीशन ट्रू होगी। यहाँ पे क्या कह रहा है कि हर एक एप्सिलॉन ग्रेटर देन ज़ीरो के लिए इससे रिलेटेड जो वो डेल्टा ग्रेटर देन ज़ीरो होगा, सच दैट जो जो पार्टीशन का नॉर्म इस डेल्टा से कम होगा उस हर पार्टीशन के लिए ये कंडीशन ट्रू होगी। ये इस theorem का मतलब है, ठीक है। तो पहले हम फॉरवर्ड लेके चलते हैं। इसका मैं सिर्फ फॉरवर्ड बताऊंगी क्योंकि रिवर्स जो है, जो पहली वाली theorem है उसी के जैसे है, मतलब वही है उसकी रिवर्स, ठीक है। तो फॉरवर्ड वाली क्या बोलेंगे हम कि एफ इज इंटीग्रेबल, ठीक है। अगर एफ इंटीग्रेबल है तो इसका क्या मतलब है कि इसका जो लोअर इंटीग्रल है और जो अपर इंटीग्रल है वो क्या होंगे, बराबर होंगे, यानी कि a to b f d x, इसको हम नाम देते हैं, ये हो जाएगा, ठीक है। अब क्योंकि अब यहाँ पे क्या ऐसा कॉन्सेप्ट आ गया है, norm of P is less than delta, और इसके लिए हमने लास्ट टाइम पढ़ी थी डार्बॉक्स theorem, जहाँ पे भी डेल्टा का यूज़ था, ठीक है। तो हम कहेंगे by using Darboux theorem, so let epsilon greater than zero be given. हमने अब ये शो करना है कि एप्सिलॉन ग्रेटर देन ज़ीरो के लिए ऐसा ऐसा कुछ होगा। तो हमें मालूम है by Darboux theorem, Darboux theorem इस एप्सिलॉन ग्रेटर देन ज़ीरो के लिए there exist delta greater than zero such that for each partition, for each partition P of AB with norm P less than delta, क्या चीज़ होती है कि आपका जो यू एफ पी होता है, यू एफ पी वो स्मॉल होता है। किससे स्मॉल होता है? ए से लेकर बी, यानी कि upper integral f d x plus epsilon. ठीक है, ये हमने डार्बक्स थ्योरम की स्टेटमेंट पढ़ी थी कि f is bounded function of close interval a b, तो हर एक एप्सिलॉन ग्रेटर देन ज़ीरो के लिए एक डेल्टा ग्रेटर देन ज़ीरो ऐसा ज़रूर एग्जिस्ट करेगा सच दैट कि ये कंडीशन होल्ड होगी फॉर ऐसे पार्टीशन के लिए जिनका पार्टीशन लेस देन डेल्टा है। ठीक है, ये डार्बक्स थ्योरम की स्टेटमेंट थी। फिर से वही कि मैं सुविधा के लिए यहाँ पे एप्सिलॉन बाय टू लूँगी। ठीक है, अगर एग्जाम में याद नहीं रहता है तो डायरेक्टली एप्सिलॉन लिखिए, बाद में आपको पता चल जाएगा कि हाँ भाई एप्सिलॉन टू की, एप्सिलॉन बाय टू की ज़रूरत है, तो आप फिर ऊपर करेक्शन कर लेना। ठीक है, which is equal to A से लेकर B f d x plus epsilon by two. ऐसा क्यों लिख सकती हूँ, क्योंकि देखिए यहाँ पे क्या है, अपर इंटीग्रल और इंटीग्रल दोनों कैसे हैं, बराबर है, तो मैंने इसकी जगह ये लिख दिया। इसको दीजिए आप नंबर वन। उसी तरह से वही डार्बक्स थ्योरम की स्टेटमेंट लगाऊंगी और कहूँगी कि जो एल एफ पी होगा उसके लिए क्या होगा, this is greater than lower integral, और यहाँ पे क्या होता है, माइनस एप्सिलॉन होता है। Again I will take minus epsilon by two which is equal to A से लेकर B f d x minus epsilon by two number two. ठीक है, और फिर से वही बात कि हम क्या करेंगे, हमें चाहिए L F P minus, sorry U F P minus L F P चाहिए, है ना, तो इसमें से ये चीज़ माइनस कर देनी है, लेकिन यहाँ पे लेस देन है और यहाँ पे ग्रेटर देन है, तो हम क्या करते हैं, इस, इस टू को जो है माइनस से मल्टीप्लाई करते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, माइनस एल एफ पी, तो ग्रेटर देन क्या हो जाएगा, लेस देन हो जाएगा। यहाँ पे क्या बनेगा, माइनस ए से लेकर बी एफ डी एक्स, और ये हो जाएगा प्लस एप्सिलॉन बाय टू, ये हो जाएगा थ्री। अब आप जो है वन और थ्री को ऐड कीजिए, सो वन प्लस थ्री करेंगे तो क्या बनेगा इस side, U F P, U F P minus L F P is less than, ये और ये हो जाएंगे ख़त्म, और एप्सिलॉन बाई टू और एप्सिलॉन बाई टू ऐड होके हो जाएंगे एप्सिलॉन, और यही चीज़ हमने क्या करनी थी, प्रूव करनी थी। अब यहाँ पे देखो हमने ना कोई रिफाइनमेंट लिया है ना कुछ लिया है, क्योंकि इस थ्योरम में उस हर पार्टीशन पी की बात हो रही है जिसका नॉर्म डेल्टा से छोटा है। ठीक है, तो यहाँ पे हम कोई पार्टीशन ढूंढ नहीं रहे हैं, यहाँ पे हमें बताया गया है कि इस पार्टीशन का जो नॉर्म है वो लेस देन डेल्टा है। ठीक है, रही बात इसके रिवर्स की कि इसका रिवर्स क्या है कि अगर ये कंडीशन दी गई है तो आप जो है ये शो करोगे कि वो इंटीग्रेबल है। तो आपने यही चीज़ करनी है कि let epsilon greater than zero be given, P be a partition. बस आपने यहाँ पे कुछ चीज़ें ऐड करनी है। क्या चीज़ ऐड करनी है कि let P be a partition of A B such that कि जिसका नॉर्म क्या होगा, पी का नॉर्म होगा लेस देन डेल्टा। ये चीज़ आपने ऐड करनी है theorem नंबर सेकेंड में, ठीक है, रिवर्स वाली कंडीशन में। फिर से वही बात करनी है कि ये तो गिवन है हमको, ठीक है, यही चीज़ लगानी है कि ये कंडीशन हमें मालूम है, यहाँ से ये और ये, ठीक है। तो इसका रिवर्स मैं शो नहीं करूँगी। अब बात करते हैं हम थर्ड theorem की। चलिए थर्ड theorem देखते हैं। जो थर्ड theorem है वो घुमा फिरा के वही पहली theorem जैसी है, ठीक है, मतलब वही है मतलब। तो क्या कह रहा है कि a function f is integrable on close interval a b such that एक ऐसा नंबर I exist करेगा such that for each epsilon greater than 0 there exists a partition P of AB uh, such that UFP minus I is less than epsilon and I minus U F, uh, LFP is less than epsilon. इसका एक कहने का ये मतलब है कि अगर कोई फंक्शन इंटीग्रेबल है तो ये चीज़ तो हमने पहले theorem में पढ़ी ली है कि अगर फंक्शन इंटीग्रेबल है तो किसी एप्सिलॉन ग्रेटर देन ज़ीरो के लिए U F P minus L F P क्या होगा, लेस देन एप्सिलॉन होगा। तो ये है आपका वो यू एफ पी और ये है आपका एल एफ पी। तो ये आपसे घुमा फिरा के ये कहना चाहता है कि इन दोनों के बीच में एक ऐसा नंबर एग्जिस्ट करेगा कि इन दोनों का जो डिफरेंस होगा वो भी एप्सिलॉन से छोटा होगा, इन दोनों का जो डिफरेंस होगा वो भी एप्सिलॉन से छोटा होगा। सिंपल सी बात है, अगर इन दोनों का डिफरेंस भी एप्सिलॉन से छोटा होता है तो ये तो जाहिर सी बात है। यही चीज़ हम theorem की स्टेट में मतलब प्रूफ में कहेंगे, ठीक है। अच्छा, तो इसका प्रूफ हम देंगे फॉरवर्ड वाली कंडीशन कि मान लीजिए कि हमारा जो फंक्शन है वो कैसा है, इंटीग्रेबल है, ठीक है। सो let f is integrable, और अभी हमने theorem नंबर वन में क्या पढ़ी है, theorem नंबर वन, वन में पढ़ी है कि for each epsilon greater than zero, therefore for each epsilon greater than zero there exist partition P of A B such that UFP minus LFP का difference is less than epsilon. ये चीज़ हमने पढ़ी है, ठीक है। इसको हम देते हैं नंबर वन। अब देखो U F P minus L F P कहो या फिर इसका मॉड कहो, एक ही बात है, ठीक है ना। मैं मॉड इसीलिए कह रही हूँ क्योंकि यहाँ पे हमने क्वेश्चन में जो है मॉड का यूज़ करना है, तो इसलिए मैंने मॉड ले लिया। तो वैसे मॉड लगाने की ज़रूरत भी नहीं है क्योंकि जो यू होता है वो एल से बड़ा ही होता है, ठीक है। So U F P minus L F P का mod is less than epsilon. तो मान लेते हैं कि let I be, I be a number lying between L F P and U F P. ये मैंने कैसे कह दिया कि इन दोनों के बीच में एक नंबर हो सकता है, क्योंकि देखो इन दोनों के बीच में कुछ ना कुछ डिफरेंस है, एक छोटा सा डिफरेंस है। ऑब्वियसली वो डिफरेंस है मतलब बीच में कोई नंबर है, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो मान लेते हैं वही नंबर हमारा क्या है, आई है। तो देन ये चीज़ तो मालूम ही है कि देखो U F P, U F P minus अगर मैं आई लेती हूँ, ठीक है, तो इसका जो डिफरेंस होगा वो हमेशा जो है यू एफ पी और एल एफ पी के डिफरेंस से छोटा ही होगा, ठीक है ना। तो U F P minus L F P के डिफरेंस से क्या होगा, छोटा ही होगा। वही बात ये कि अगर मैं एल आई और एल एफ पी का डिफरेंस लेती हूँ, आई और एल एफ पी का डिफरेंस लेती हूँ, तो ऑब्वियसली ये जो डिफरेंस होगा वो भी इन दोनों के डिफरेंस से छोटा ही होगा, यू एफ पी और एल एफ पी से छोटा ही होगा, ठीक है। लेकिन आप वन से देख पा रहे हो कि ये भी क्या है, लेस देन एप्सिलॉन है, और ये भी क्या है, लेस देन एप्सिलॉन है। तो यहाँ से क्या इम्प्लाई होता है कि U F P minus I का difference is less than epsilon, और ये क्या इम्प्लाई करता है कि L sorry I minus L F P का difference is also less than epsilon, और यही हमको प्रूव करनी थी, ठीक है। अब इसके रिवर्स की बात करते हैं। रिवर्स भी आसान है, ये हमें दिया गया है कि epsilon greater than zero be given, ठीक है, और ये हमें कह रहे हैं कि there exist partition P of A B such that, क्या सच दैट कि mod of U F P minus I is less than epsilon and mod of I minus L F P is less than epsilon. ये हमें गिवन है और हमने ये शो करना है कि फंक्शन क्या है, इंटीग्रेबल है, ठीक है। तो देखो फिर से मैं सुविधा के लिए यहाँ पे एप्सिलॉन बाई टू और इधर एप्सिलॉन बाई टू लूँगी, ठीक है। देखो अब U F P minus L F P को मैं कैसे लिख सकती हूँ, इसको कैसे लिख सकती हूँ मैं, इसको लिख सकती हूँ मैं U F, U F P minus I plus I minus L F P, बस अरेंजमेंट किया मैंने, ठीक है। और आपको मालूम है कि इसको हम क्या लिख सकते हैं, this is less than equal to U F P minus I plus L sorry I minus L F P, ठीक है। और ये क्या है, this is less than epsilon by two, ये क्या है, this is less than epsilon by two, यानी कि this is epsilon, only epsilon, ठीक है। तो यहाँ से क्या मिला कि mod of U F P minus L F P is less than epsilon. और ये किसकी कंडीशन है, ये इंटीग्रेबिलिटी की कंडीशन है, है ना। हमने पढ़ा है कि necessary and sufficient condition f is, uh, integrable if and only if ये ऐसी कंडीशन होती है for given epsilon greater than zero, and therefore f is integrable from theorem number one. अब ये आप वहाँ पे करोगे कि वहाँ पे मॉड नहीं था, यहाँ पे मॉड है, मॉड हटा दीजिए क्योंकि ये बड़ा है ये छोटा है, ये सेम बात है, ठीक है। सो देयरफॉर, uh, हेंस प्रूफ्ड, हमारा जो भी theorem था वो प्रूफ हो गई है। सो, जो कंडीशन है इंटीग्रेबिलिटी के लिए उसके ऊपर जितने भी theorem थी वो हमने कंप्लीट कर दिया। नेक्स्ट video lecture में हम पढ़ेंगे इंटीग्रेबिलिटी ऑफ कंटिन्यूस फंक्शन, ठीक है।